भूकंप महसूस किया गया। भूकंप का केंद्र जो है वो बहुत एक्सपर्ट्स शैलो बता रहे हैं, यानी बहुत धरती की ऊपरी सतह पर ये भूकंप था, सिर्फ पांच किलोमीटर नीचे धरती की ये भूकंप का केंद्र था, इसीलिए इतनी तेज झटके महसूस किए गए। छह दशमलव दो रिक्टर स्केल बेहद तेज तीव्रता होती है, जैसा कि मैं लगातार आपको बता रही हूँ। नेपाल से ये तबाही की तस्वीरें भी हमें अब मिलना शुरू हो चुकी हैं और क्योंकि उत्तराखंड नेपाल की सीमा से लगा हुआ है, इसलिए ये झटके उत्तराखंड में भी जरूर तबाही मचा सकते होंगे। वो तस्वीरों का भी हम इंतजार कर रहे हैं। और फिलहाल ये तस्वीरें आप देखिए जो हमें नेपाल से मिल रही हैं, भूकंप के बाद की ये सीधी तस्वीरें हैं। तो नेपाल की नेपाल से मिली हुई नई तस्वीरें इस समय हम आपकी टीवी स्क्रीन पर आपको दिखा रहे हैं। और जैसा कि मैं बार बार जिक्र कर रही हूँ, छह दशमलव दो बेहद तेज तीव्रता होती है भूकंप के नजरिए से, और जो केंद्र था भूकंप का वो भी जमीन से सिर्फ और सिर्फ पांच किलोमीटर था, नहीं तो तीन सौ, तीन सौ, चार सौ, चार सौ, पांच सौ किलोमीटर तक ये केंद्र नीचे होता है, तो उसके झटके ऊपर धरती पर उतनी तीव्रता के साथ महसूस नहीं किए जाते हैं, उतना तबाही नहीं मचाते हैं जितना जब केंद्र जो है वो धरती से कुछ किलोमीटर नीचे होता है तबाही मचती है।
मान्छेलाई चाहिँ केही समस्या भएन कि?
तो ये तबाही की तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं नेपाल से, हमें ये सीधी तस्वीरें Zee News के पास एक्सक्लूसिव तस्वीरें इस समय की इस समय हम आपको दिखा रहे हैं, जो भूकंप के बाद महसूस किए गए और जो इमारतें थी वो आप देखिए ताश के पत्तों की तरह कैसे ढह गई हैं। ये टूटी हुई इमारत की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, एक बड़ा हिस्सा मलबे में तब्दील हो गया है और भूकंप के बाद ये तस्वीरें सामने आई हैं नेपाल से। नेपाल में दादेलधुरा केंद्र था, एपिसेंटर जिसको कहते हैं भूकंप का, धरती से पांच किलोमीटर नीचे छह दशमलव दो तीव्रता का ये भूकंप। और उत्तर भारत में दिल्ली से लेकर लखनऊ तक उत्तर प्रदेश की राजधानी तेज झटके भूकंप के महसूस किए गए। दो से ढाई मिनट तक पैनिक देखने को मिला। जो लोग हाई राइज इमारतों में थे वो फौरन नीचे की ओर दौड़े, क्योंकि ऐसे में लिफ्ट का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। लेकिन ये जो तस्वीरें हैं ये बेहद डराने वाली हैं, जो भूकंप के तेज झटकों के बाद नेपाल से हम आपको दिखा रहे हैं। छह दशमलव दो रिक्टर स्केल के भूकंप के बाद ये तबाही का मंजर, इमारतें जमींदोज हो गई, इमारतों का एक बड़ा हिस्सा जो है वो मलबे में तब्दील हो गया। चटक दिखाई दे रही है दीवारों के बीच में और ये चटकन जो है वो बेहद गहरी दिखाई दे रही है। ये देखिए, ये जो इस समय मैं आपको तस्वीरें दिखा रही हूँ, और ये देखिए मलबे में कैसे घर जो है वो तब्दील हो गए हैं। अभी जान का कितना नुकसान हुआ है ये जानकारी जुटाने की Zee News लगातार कोशिश कर रहा है। तमाम हमारे रिपोर्टर्स फील्ड में मौजूद हैं, जैसे ही कोई अपडेट होगा आप तक सबसे पहले हम पहुंचाएंगे। तो Delhi N C R में भी भूकंप के तेज झटके महसूस किए गए। इन भूकंप के झटकों से पूरा उत्तर भारत दहला। दो से ढाई मिनट तक लगभग ये भूकंप के झटके महसूस किए गए। और ये नेपाल से हम सीधी तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। बंजांग में भारी नुकसान हुआ है।
और हमारे साथ Zee News के तमाम जो संवाददाता फील्ड में मौजूद है, न्यूज़ रूम में मौजूद है, जो इस पूरे खबर पर नजर बनाए हुए हैं। छह दशमलव दो रिक्टर स्केल जो है वो बेहद तीव्र भूकंप होता है। मैं आपको बताना चाहती हूँ, बलराम पांडे हमारे साथ लाइव।